केंद्रिय मंत्री जोतिरादित्य सिंध्या ने कॉंग्रेस नेता राहुल गांधी पर निश्वाना साधा और कहा विदेश में जाकर राहुल गांधी कह रहे हैं कि कॉंग्रेस की सरकार बनी तो आरक्षण खत्म करेंगे ऐसे में दलेतादिवासी और पिछले वर्ग के भाईयों बहनों को सचेत करना चाहता हूँ कॉंग्रेस से सावधान रहें कॉंग्रेस ने जब बाबा साब अंबेट कर जीवित थे उन्हें भी नीचा दिखाने का काम किया है केंद्रिय मंद्री जोतिरादत्य सिंध्या ने गवालियर में कहा 6 एक्टूबर को भारत बांगलादेश क्रिकेट मैच से 14 साल बाद गवालियर में क्रिकेट का वनवास खत्म हो रहा है हम कोशिश कर रहे हैं हर एक दो महिने में कुछ न कुछ नया संभाग में होता रहे सिंध्या ने राहूल गांधी को लेकर कहा विदेश में जवाकर राहूल गांधी कह रहे कॉंग्रिस की सरकार बनी तो आरक्षन खत्म करेंगे दले तादिवासी और पिछडा वर्ग के भाईयों बहनों को सचेत करना चाहता हूं कॉंग्रिस ने बाबा साहब अंबेटकर को नीचा दिखाने का काम किया है बारतिय जंदा पार्टी जब सरकार में आई तो अटल बिहारी बाजपई की सरकार और वर्दमान में प्रधान मंत्री मोदी की सरकार ने बाबा साहब अंबेटकर का सम्मान किया है समाज आदिवासी समाज के भाईयों और भेनों को मैं सचेत करना चाहता हूं कि कॉंग्रेस अगर आएगी तो जिस तरीके से बाबा साहब अंबेटकर जब जीवित थे उनको नीचे दिखाने का काम किया था चुनाव में उनको हराया था आसि उनकी हराने वाले को सम्मानित किया था भारति जंता पार्टी जब आई थी भारति जंता पार्टी ने भाटरन वजपई जी की समय में और प्रदान मंत्री के समय के वावा साहब अंबेटकर को देवता की तरह पूजा है कि आप देख रहे हैं दखल न्यूज